हे दोस्तों, welcome back. तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे स्टील बार्स का पर लेंथ वेट कैलकुलेट करने का फार्मूला क्या होता है, उसे हम कैसे डेराइव करते हैं, उसे हम इस वीडियो के थ्रू डिटेल में समझेंगे। इसलिए इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, क्योंकि हम उसे एक एग्जांपल के थ्रू समझेंगे जिससे कि आपको और अच्छे से समझ में आएगा। तो अब हम उस फार्मूले को डिराइव करना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए हमें क्या पता होना चाहिए, डेंसिटी ऑफ स्टील। तो डेंसिटी ऑफ स्टील कितनी होती है, seven thousand eight hundred fifty K G per cubic metre. ये होती है डेंसिटी ऑफ स्टील। तो जो डेंसिटी होती है उसका फार्मूला क्या होता है, वेट अपॉन में वॉल्यूम। तो वॉल्यूम को हम लिख सकते हैं एरिया इनटू लेंथ। तो डेंसिटी क्या हो गया, density is equals to weight upon में एरिया इनटू लेंथ। हमें फार्मूला किसके लिए डिराइव करना है, वेट के लिए। तो वेट के लिए क्या फार्मूला बन जाएगा, weight is equals to density into area into length. इस इक्वेशन के अंदर ए किसको डिनोट कर रहा है, एरिया को, और एल किसको डिनोट कर रहा है, लेंथ को। और जो हम फार्मूला डिराइव कर रहे हैं वो किसके लिए कर रहे हैं, पर लेंथ के लिए हम डिराइव कर रहे हैं, यानी एक मीटर लेंथ के लिए। तो हमने एज्यूम किया जो हमारी लेंथ है बार की वो कितनी, एक मीटर है। तो अब हम क्या करेंगे, इस फार्मूले में सारी वैल्यू पुटअप करेंगे। तो वेट is equals to कितना होगा, डेंसिटी। डेंसिटी कितनी है, seven thousand eight hundred fifty. And जो एरिया आएगा, एरिया का फार्मूला क्या होगा, pi by four into D square. क्योंकि जो हमारी बार होगी वो किसमें होगी, सर्कुलर फॉर्म में। तो सर्कल का एरिया कैलकुलेट करने का फार्मूला क्या होता है, pi by four into D square. And जो लेंथ है वो कितनी है, वन मीटर है। तो ये सारी वैल्यू हमारे पास आ गई। लेकिन यहाँ पे जो डी है वो किसमें है, एम एम में। तो उसे हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा इन मीटर में, क्योंकि यहाँ पे जितनी भी वैल्यूज है वो किसमें, इन मीटर में। क्योंकि डेंसिटी की यूनिट कितनी है, केजी पर क्यूबिक मीटर, और जो लेंथ है वो किसमें, मीटर में। बस एरिया ही किसमें आ रहा है, एम एम में। तो उसे हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा इन मीटर में। तो जो हमारा डायमीटर है उसे मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, वन थाउजेंड से डिवाइड करेंगे, यानी डी स्क्वायर अपॉन में वन थाउजेंड का स्क्वायर, जिससे हमारे पास क्या आ जाएगी, सारी वैल्यू इन मीटर में। लेकिन हम फार्मूला किसके लिए डिराइव कर रहे हैं, वेट पर लेंथ के लिए। तो हम क्या करेंगे, जो हमारी लेंथ है उसे हम इस साइड में ट्रांसफर कर देंगे। तो इधर मल्टीप्लीकेशन में, तो उधर जाकर डिवीजन में हो जाएगा। तो weight per one metre length is equals to seven thousand eight hundred fifty into pi by four bracket में डी अपॉन में one thousand bracket close whole का स्क्वायर। यहाँ पे हम वन थाउजेंड से क्यों डिवाइड कर रहे हैं, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, जो हमारे बार का डायमीटर है उसे हम मीटर में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो जब हम इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई करेंगे तो वेट पर मीटर क्या आएगा, six point one six five into ten की power minus three D square. और जब हम इसे और ज्यादा सिंप्लीफाई करेंगे तो जो इसके लिए फार्मूला आएगा केजी पर मीटर के लिए, यानी पर मीटर वेट के लिए जो फार्मूला आएगा वो कितना आएगा, डी स्क्वायर अपॉन में वन हंड्रेड सिक्सटी टू। ये आ गया पर मीटर लेंथ के लिए स्टील के वेट का फार्मूला। क्या आया, डी स्क्वायर अपॉन में वन हंड्रेड सिक्सटी टू। ये आ गया स्टील बार्स का वेट पर लेंथ का फार्मूला। किसमें आएगी उसकी यूनिट, केजी पर मीटर में। लेकिन अगर हमें स्टील बार का वेट केजी पर फीट में कैलकुलेट करना है तो हम क्या करेंगे, जो यहाँ पे जो मीटर है उसे हम किस में कन्वर्ट करेंगे, फीट में। तो फीट में कन्वर्ट करने के लिए इसमें जो कन्वर्जन फैक्टर आएगा उसका हम इसमें मल्टीप्लाई करेंगे, जिससे जो हमारा ये वाला फार्मूला है केजी पर फीट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो केजी पर फीट के लिए जो फार्मूला बना वो क्या बना, डी स्क्वायर अपन में फाइव हंड्रेड थर्टी थ्री। तो यहाँ पे आपको जो दोनों फार्मूले में कैपिटल डी देखने मिल रहा है वो किसको डिनोट कर रहा है, डायमीटर और बार इन एम एम, यानी जो हमारे बार का डायमीटर रहेगा उसकी वैल्यू आपको यहाँ पे पुटअप करनी है। जैसे एट एम एम रहा तो आपको यहाँ पे एट पुटअप करना है डायरेक्टली, क्योंकि हमने क्या किया है ऑलरेडी डायमीटर और बार को मीटर में कन्वर्ट कर दिया है यहाँ पे। इसलिए जब आप इस फार्मूले में वैल्यू पुटअप करोगे तो जो हमारा एट एम एम डायमीटर रहेगा उसको आपको मीटर में कन्वर्ट नहीं करना है, क्योंकि इस फार्मूले को डिराइव करते समय हमने उसे ऑलरेडी कन्वर्ट कर लिया है, इसलिए आपको वहाँ पे एडिशनल कन्वर्ट नहीं करना है। तो अब हम इसे एक एग्जांपल के थ्रू समझ लेते हैं, जिससे कि आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा कि वेट पर लेंथ हम कैसे कैलकुलेट करेंगे किसी भी पर्टिकुलर डायमीटर वाले बार के लिए। तो यहाँ पे हम एग्जांपल लेते हैं weight of eight M M bar for one metre length. हमें क्या करना है, एट एम एम डायमीटर वाले बार का पर मीटर लेंथ यानी एक मीटर लेंथ के लिए उसका वेट कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पे हमें पता है उसके लिए जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, डी स्क्वायर अपॉन में वन हंड्रेड सिक्सटी टू। यहाँ पे हम डी की जगह क्या पुटअप करेंगे, एट एम एम, यानी एट का स्क्वायर कितना आएगा सिक्सटी फोर अपॉन में वन हंड्रेड सिक्सटी टू। तो जैसे हम इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, zero point three nine five. तो यहाँ पे जो zero point three nine five है वो क्या है, केजी पर मीटर, यानी जो हमारे एट एम एम का बार है उसका पर लेंथ वेट है, एक मीटर लेंथ के लिए उसका वेट कितना आएगा zero point three nine five K G. अगर हमें पता करना है कि जो एट एम एम डायमीटर वाले बार का पूरा बंडल आएगा उसका टोटल वेट कितना होगा, तो हम इसमें क्या करेंगे, ट्वेल्व का मल्टीप्लाई कर देंगे, जिससे हमें पता चल जाएगा जो एट एम एम का जो बार आएगा उसकी जो स्टैंडर्ड लेंथ रहेगी उसका टोटल वेट कितना होगा। तो वो भी हम देख लेते हैं, weight of bundle is equals to zero point three nine five into twelve metre, यानी जो हमारा बार आएगा स्टैंडर्ड लेंथ जिसे हम शॉप से परचेस करेंगे उसका वेट कितना होता है four point seven four K G, यानी जो एट एम एम का बार हम शॉप से परचेस करते हैं उसका जो एक बंडल होता है उसका वेट कितना होता है four point seven four K G. तो ये हमें पता चल गया एट एम एम डायमीटर वाले बार का पर मीटर वेट। तो इसी टाइप से हम बाकी डायमीटर वाले बार्स के लिए भी पर मीटर वेट कैलकुलेट कर सकते हैं। तो उसके लिए भी मैंने यहाँ पे एक टेबल बनाया हुआ है। जब हम कटिंग लेंथ कैलकुलेट करेंगे तो जो कटिंग लेंथ आएगी जैसे four point five seven metre, three point four seven metre, ऐसी कुछ लेंथ आएगी। तो उसमें आपको क्या करना है, उस पर्टिकुलर डायमीटर वाले बार का पर मीटर वेट का उसमें मल्टीप्लाई करना है उतनी लेंथ के लिए, जिससे आपको पता चल जाएगा उतनी लेंथ का जो बार आएगा उसका टोटल वेट कितना होगा। तो यहाँ पे मैंने उसके लिए एक चार्ट बनाया हुआ है। इस चार्ट में सारे डायमीटर वाले बार्स का पर मीटर वेट मैंने यहाँ पे कैलकुलेट करके लिखा हुआ है। जैसे सिक्स एम एम वाला बार है उसके लिए क्या होता है zero point two two K G per metre, ये आपको पता होना चाहिए। अगर आपको नहीं पता है तो उसे आप इस फार्मूले की हेल्प से आप कैलकुलेट कर सकते हो। टेन एम एम डायमीटर वाले बार का पर मीटर वेट कितना होता है zero point six two K G per metre, twelve M M diameter वाले बार के लिए zero point eight nine K G per metre, sixteen M M के लिए one point five eight K G per metre. ऐसे ही बाकी सारे डायमीटर वाले बार्स के लिए आप वेट कैलकुलेट कर सकते हो इस फार्मूले की हेल्प से। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो समझ में आया होता। अगर वीडियो आपको समझ में आए और वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को जो लाइक करना, साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना जिससे उन तक भी इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। और इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और साथ में बेल का आइकन प्रेस कर देना, जिससे कि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक अपना ध्यान रखना। Thank you so much.